साथियों नमस्कार, कैसे हैं आप सब लोग। साथियों आज बात करूंगा voice sampling versus ACB versus आपके अधिकार के पार्ट नंबर तीन के ऊपर। पार्ट नंबर वन में हमने बात करी थी जनरल आइडिया की या बेसिक स्ट्रक्चर की, कि जब भी anti corruption आपको नोटिस देगी तो उसका बेसिक स्ट्रक्चर क्या होगा और वहाँ पर आपके राइट्स क्या हैं। पार्ट नंबर टू में इफेक्टिवली थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव पर हमने जोर दिया और इसके साथ साथ मैंने आपको आपके अधिकार बताए और ये भी बताया कि जब आपको आपके अधिकारों की जानकारी नहीं होती है तो कुछ ऐसे लोग, उन्हें भी जानकारी नहीं है, आपको मिसप्लेट करते हुए और मैनिपुलेट करते हुए वो बातें लिखवा जाते हैं या वो बातें बता जाते हैं जिसके अनुसरण में आप वो बातें लिख डालते हो जो आपको नहीं लिखनी चाहिए। नुकसान जो है आपको ही भुगतना पड़ता है और किसी को नहीं भुगतना होता है। और मैंने हमेशा ही आपसे कहा है कि आप किसी भी सलाहकार के पास जाएं तो मौखिक बात ना करें। मैं बार बार कहना चाह रहा हूँ, मौखिक बात ना करें। आप उसको फीस दें, उसका बिल लें और उसके साथ साथ आप हर एक बात को जो है राइटिंग में लेना सीखें। अगर बात राइटिंग में नहीं लोगे तो वो बात ऑथेंटिक ही नहीं है। कल को बंदा मुकर जाएगा कि भाई मैंने आपको ये राय दी नहीं। जिस तरह से कोर्ट में आप ड्राफ्टिंग पेश करते हो तो राइटिंग में पेश करते हो ना, तो जब भी राय आप लो तो हमेशा राइटिंग में लो, तो ये राय जो है वो ऑथेंटिक भी होती है और देने वाले को घबराहट भी होती है कि कल को मैंने गलत बात लिख दी तो मुझे वहाँ पर कॉन्सिक्वेंस जो है वो फेस करने पड़ सकते हैं। तो राय हमेशा राइटिंग में लो, आपके लिए बढ़िया रहेगा। नंबर एक। दूसरी बात, यहाँ पर मैं आपको स्पेसिफिक कर दूं कि वॉइस sampling के संबंध में जब भी कोर्ट का नोटिस आपको आएगा या ACB से आपको नोटिस आएगा तो इनिशियल लेवल पे उसको डील कैसे करना है कि हमें कोई तकलीफ जो है ना हो और हम इजीली मैटर को जो है वो कंटेस्ट कर सकें। साथियों एक बात कह दूं कि हमारे देश का जो कानून है ये बेस्ड है नैसर्गिक न्याय के सिद्धांत पे। बेसिक कानून जो है, या हम कहेंगे the principle of natural justice governing our Indian system to some extent, कुछ एक्सटेंट तक जो है उसे गवर्न कर रहा है। जो ये कहता है कि दूसरे पक्षकार को जो है सुनवाई का मौका देना है और उसमें ये भी है कि जो भी कार्रवाई कर रहे हैं वो कार्रवाई ट्रांसपेरेंट होनी चाहिए। आप कभी कोर्ट जाइए, नॉलेज के लिए मैं कह रहा हूँ, या कोर्ट के सम्मन्स को जो है चेक कीजिए, हर जगह कुछ ना कुछ लिखा होगा कि फला फला धारा के तहत या इस धारा को देखिए, इस कानून को देखिए। तो कुल मिलाकर ये इंडिकेटिव है कि जो भी आप पर कानूनी कार्रवाई हो रही है वो कार्रवाई मनमर्जी की नहीं हो रही है, वो कार्रवाई किसी स्पेसिफिक कानून या किसी स्पेसिफिक एक्ट के तहत ड्राइव शक्तियों के तहत जो है वो हो रही है। अब anti corruption या उसके नोटिस जो हैं यहाँ विचित्र इसलिए हैं कि इन नोटिस पर कानून के प्रावधान लिखे हुए होते ही नहीं हैं। ये नोटिस आपको आ किसके तहत रहे हैं? पीसी एक्ट के तहत या सीआरपीसी के तहत या डिपार्टमेंटल रूल्स के तहत। एक बात वापस से हम रिकॉल करते हैं, रिमेंबर करते हैं जो हमने कल पढ़ी थी कि जब भी नोटिस आपको आ रहा है उस पर्सपेक्टिव में सुप्रीम कोर्ट ने क्या कहा रिगार्डिंग द voice sampling कि सीआरपीसी में प्रोविज़न नहीं है जो कि मजिस्ट्रेट को एम्पावर करते हो कि वॉइस सैम्पलिंग के लिए अक्यूज को डायरेक्ट कर सके। क्लियर है? तो जब पावर जो है मजिस्ट्रेट के पास में नहीं है तो लाजमी सी बात है पावर जो है ACD के पास में भी नहीं है। आप पीसी एक्ट को पूरा चेक कर लो, पावर्स वहाँ नहीं मिलेंगी। आप सीआरपीसी को चेक कर लो, पावर्स वहाँ नहीं मिलेंगी। ये लोग कर रहे हैं बाईपास। उस रूलिंग की लाइट में ये लोग ये कहते हैं कि आप जो है वॉइस का सैंपल दीजिए। आपको नोटिस आ गया, उस पर एक बात लिखनी है आपको कि इसका जवाब जरिए अधिवक्ता दे दूंगा या फला फला के मार्फत जो है दे दूंगा। उस पर आप टाइम लिखो, उस पर आप डेट लिखो। सबसे बड़ा बेनिफिट क्या है कि कई बार नोटिस को बैक डेट में जो है मैनिपुलेट किया जाता है, वो होगा ही नहीं कि नोटिस मुझे आज मिला है और आज से ही मेरा टाइमिंग जो है शुरू हो गया। इंपॉर्टेंट बात है। उसमें अगर टाइमिंग स्पेसिफिक है तो well and good, timing specific नहीं है तो वहाँ पर पूरे पूरे आपके पास तीस दिन है उसका रिप्लाई करने के या उसका रिवर्ट करने के। बहुत मोटी मोटी बात जो है बता रहा हूँ। नंबर तीन जो आपको समझनी है कि जब भी ये नोटिस आपको आएगा उसको पूरा जो है रीड कीजिए कि नोटिस में आपका नाम, पता और आपके बारे में डिस्क्रिप्शन जो है वो सही है या नहीं है, किस कोर्ट के द्वारा या किस ACB के द्वारा उसको जारी किया गया है। नंबर दो, उसको वेरीफाई भी कीजिए। नंबर तीन, उसमें क्या जो है आपसे डिमांड की गई है और यूजुअल डिमांड क्या होगी कि आप अपनी आवाज़ का नमूना दीजिए। anti corruption ब्यूरो जब आप जेल में होते हो या इनिशियल उनकी कस्टडी में होते हो तो आपसे लिखवा लेते हैं कि मैं अपनी आवाज़ का नमूना नहीं देना चाहता हूँ और आपसे जो है साइन करा लेते हैं। जैसे मैंने पार्ट वन में कहा कि अगर लिख भी दिया है टेंशन की ज़रूरत नहीं है। जब कोई चीज़ कानून में नहीं है तो आपके खिलाफ जो है एडवर्स प्रिजम्पशन नहीं जाना है। बहुत मोटी मोटी और क्लियर सी बात है। अब इसका दूसरा पर्सपेक्टिव देखते हैं कि हमें जवाब देना कैसे है कि जब भी इस तरह का नोटिस आए तो सबसे पहले आपको चार पार्ट्स में जो है नोटिस को बांटना है। सबसे पहली बात कि जो नोटिस का फॉर्मेट है वो फॉर्मेट स्पेसिफिक है या नहीं है, इसकी आपको जो है जांच करनी है। जब भी नोटिस कोर्ट जारी करेगी इनिशियल लेवल के ऊपर या कोई भी नोटिस जारी करेगी तो कोर्ट उस नोटिस में अपना पूरा का पूरा नाम, जैसे न्यायालय श्रीमान फला फला, किस सेक्शन के तहत जारी किया जा रहा है उसको, उसमें पूरा का पूरा विवरण आरोपी का, उसमें पूरा का पूरा विवरण कि उसका पर्पस क्या है जारी करने का, फिर न्यायालय की सील, मजिस्ट्रेट के हस्ताक्षर, ये सब उसमें होने चाहिए। अगर उस फॉर्मेट में नोटिस नहीं है तो नोटिस को जो है आपको चैलेंज करना है कोर्ट में जाते ही, लिख लो। दूसरी बात, आर्टिकल बीस तीन भारतीय संविधान का प्ली भी आपको लेकर चलना है और उसकी लाइट में जो है इसको चैलेंज करना है। अब आप सोच रहे होंगे कि संविधान की बात हम ट्रायल कोर्ट में कैसे करें। एक रिसेंट कानून बन के आया है माननीय सुप्रीम कोर्ट का, जो कि है आठ मार्च दो हज़ार इक्कीस का, जो ये स्पष्ट कहता है कि फंडामेंटल राइट के प्रोटेक्टर तो सबऑर्डिनेट कोर्ट भी हैं। जब वो प्रोटेक्टर हैं तो फंडामेंटल राइट की बात जो है वो समझेंगे भी, सुनेंगे भी और उस पर एडजुडिकेट भी करेंगे। तीसरी इंपॉर्टेंट बात कि जब भी आप कोर्ट में जा रहे हैं तो वही प्ली जो माननीय सुप्रीम कोर्ट ने कहा उस फैसले के पैरा नंबर बारह में, जो कि मैंने वीडियो के पार्ट नंबर टू में कहा, मैंने क्या स्पेसिफिक किया कि जब जब कोर्ट ने इन मामलों में इंटरप्रिटेशंस करे और जब जब कोर्ट ने इन मामलों को देखा तो स्पष्ट रूप से कहा कि धारा तिरपन या धारा तिरपन ए या धारा 311 ए सीआरपीसी में स्पेसिफिक प्रोविजन नहीं है कि अक्यूज्ड को वॉइस सैंपल के लिए मजिस्ट्रेट डायरेक्ट कर सके। तो सुप्रीम कोर्ट खुद मानती है कि मजिस्ट्रेट के पास पावर नहीं है। तो पावर दी कैसे गई? By the way of judicial interpretation, जो कि उसी फैसले के पैरा नंबर 24 में आप जाकर देख सकते हैं। तो कोई तकलीफ की बात नहीं है। तो आपको पैरा नंबर 12 को जो है एज इट इज रिप्रोड्यूस करना है कि when you have no power you could not compel. अब आ रही है सबसे आखिरी बात जो पॉइंट नंबर 4 हमें समझना है कि दो बातें हैं कि कानून का एग्जिस्ट करना और कानून में लेकुना फिलअप करना। जब कानून है ही नहीं तो पैच वर्क कैसे होगा? एक इंपॉर्टेंट बात समझ लो। तो वहां पर आपको साफ लिखना है कि there is no parliamentary law on this subject, तो वॉयलेशन जो है आपका नहीं है। और आर्टिकल 141 के तहत जो लॉ माननीय सुप्रीम कोर्ट बनाती है, भले ही वो बाध्यकारी है, पर इसका अभिप्राय ये नहीं है कि उसके तहत मुझे मेरे संवैधानिक अधिकारों से जो है वो छिन्न भिन्न कर दिया जाए। यहाँ पर आप एक बात समझ लें कि अगर किसी महत्वपूर्ण पॉइंट पर माननीय सुप्रीम कोर्ट ने इंटरप्रिटेशन नहीं करा है, माननीय सुप्रीम कोर्ट ने प्रोसीजर स्पेसिफिक नहीं करा है, और किस तरह से वॉइस सैम्पलिंग होगी, कौन लेगा, उसके प्रोटेक्टर्स क्या होंगे या फर्दर इंप्लीकेशंस क्या होंगे, तो वहाँ पर आप वॉइस सैंपल देने के लिए बाधित नहीं हो। तो सिंपल लिखना क्या है, चूंकि ये प्रोटेक्शंस वहाँ पर नहीं है तो मेरे संवैधानिक अधिकार जो हैं आर्टिकल 21 के, वो डायरेक्टली और इनडायरेक्टली जो है अफेक्ट हो रहे हैं। Looking to this fact and circumstances, पहले इन बातों की अश्योरेंस दें, उसके बाद एक फ्रेश नोटिस जो है जारी करें, उसके बाद विधि अनुसार मैं अग्रिम कार्रवाई के लिए आबद्ध होऊंगा या अग्रिम कार्रवाई के लिए जो है वो बाउंड होऊंगा। तो अगर ये प्रोटोकॉल आप ले लेते हैं तो वहां पर नोटिस भले आ भी गया तो वहां पर घबराने की आपको जरूरत नहीं है। ईजिली इन पैरामीटर्स को अडॉप्ट करके आप नोटिस को फेस भी कर सकते हैं और आए हुए नोटिस को लौटा भी सकते हैं। तो कुल मिला के मैंने आपके हाथ में एक रेमेडी दे दी, जहां मैंने आपको बताया कि आपको करना क्या है, आपको अपने राइट्स सिक्योर करने कैसे हैं ताकि आप इफेक्टिवली अपने राइट्स को जो है वो सिक्योर कर सकें। तो साथियों, अगर वीडियो अच्छा लगा तो इसे लाइक और शेयर कर देना। मिलते हैं एक नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।